नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2danimation और 2danimation में आपको बता रहे थे Animate CC के बारे में। मैंने पीछे के वीडियो में आपको दिखाए थे कि इस कैरेक्टर को हम कैसे इंपोर्ट किए Animate CC में। तो आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि माउथ का जो इम्प्रेशन होता है उसको यहाँ पे कैसे क्रिएट करते हैं और जो कैरेक्टर होता है उसको हम कैसे सेट करें जिससे कि हम कोई भी वॉइस को जो रिकॉर्डिंग करते हैं उसको यहाँ पे हम उसको वॉइस ओवर कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों जब कोई भी कैरेक्टर के माउथ का जो इम्प्रेशन क्रिएट किया जाता है तो पहले हम यहाँ पे जो है जितने तरह के माउथ होते हैं उसको क्रिएट करना पड़ता है। जैसे कि मैं आपको दिखाता हूँ, यहाँ पे हमारे पास कुछ यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस टाइप के, इसका जो मैं इसका नेमिंग दिखाता हूँ, कुछ इस टाइप से नेमिंग किया हुआ है A E I O C D G K N Q W F V E R U. जो इस टाइप का जो बोलने का स्टाइल होता है, इसको मैं थोड़ा सा कलर कर देता हूँ। जो बोलने का स्टाइल होता है उसको इस टाइप से क्रिएट किया जाता है। तो दोस्तों मैं हमेशा से आपको बता रहा हूँ कि आपको स्केचिंग बहुत ही ज़रूरी होता है जब आप 2danimation कर रहे हैं। तो या तो आप इसको परचेज कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको कभी भी फ्री यूज करने का एडवाइस नहीं दूंगा। तो इस माउथ को पहले क्रिएट करने के बाद या Illustrator में या, या आप Animate CC में कहीं पे भी आप क्रिएट कर सकते हैं। मैं क्या करूँगा, अभी इसको इंपोर्ट करूँगा Animate CC में और वहाँ पे माउथ का जो इम्प्रेशन है उसको हम वहाँ पे सेट करेंगे। तो हम, हमें क्या करना है, इसको हम यहाँ से अभी डिलीट कर देता हूँ। जो भी लेटर है इसको मैं यहाँ से डिलीट कर दिया और इसको सेव एज करता हूँ यहाँ पे माउथ के नाम से। मैं इसको सेव कर दिया। Animate CC में जाते हैं और यहाँ पे हमने पीछे के वीडियो में इसको पूरा सेट करके दिखाए थे, लेयर वाइज में देख सकते हैं कि किस टाइप से किया गया है। यहाँ पे माउथ का एक फोल्डर है, यहाँ पे देखिए, और इस पे हम डबल क्लिक करते हैं। जब डबल क्लिक करते हैं तो हम इस माउथ के अंदर आ गए हैं और यहाँ पे हम क्या करते हैं, यहाँ से इंपोर्ट करते हैं उस फाइल को जहाँ पे कि ये माउथ का बना हुआ है। ये यहाँ से मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ, इंपोर्ट। तो ये हमारे पास जो है जितने भी माउथ थे यहाँ पे सारा जो है आ गया है। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर लेता हूँ।
एडजस्ट कर लेते हैं कि जितना भी बड़ा चाहिए हमको, छोटा बड़ा। हम्म, अभी भी ज़्यादा बड़ा दिख रहा है तो मैं थोड़ा सा और छोटा कर लेता हूँ। इतना बड़ा ठीक है, जो कि ज़्यादा बड़ा ना दिखे। अब क्या करते हैं, मैं यहाँ से इसको जो है डिलीट कर देता हूँ, एक ही लेयर रखते हैं। और मैं सभी को क्या करता हूँ, कन्वर्ट टू सिंबल पे क्लिक कर देते हैं, जिससे क्या होगा ये अलग-अलग बन जाएगा। Right button convert to symbol, right button. इस टाइप से मैंने सभी को क्या किए, कन्वर्ट टू सिंबल पे क्लिक कर दिए। अब क्या करेंगे, हम सभी को यहाँ पे सेट करेंगे और सभी को यहाँ पे जो लेयर है, लेयर एक ही रहेगा, लेकिन फ्रेम बाय फ्रेम यहाँ पे सेट करना पड़ेगा। तो मैं क्या करता हूँ, सभी को यहाँ से एक ही जगह पे रख देता हूँ। यहाँ से सभी को एक जगह पे रख दिए और उठा के हम इसको यहाँ पे रख देते हैं, जो कि हमारा सारा का सारा जो है एक जगह पे ये आ गया। जब बोले तो लगे कि जैसे कि एक ही जगह पे रखा हुआ है। एक एक लेयर पे जाके हम इसको रखेंगे। यहाँ से कंट्रोल एक्स किए और पाँच फ्रेम के बाद हम क्या करते हैं, एफ सिक्स प्रेस किए और इसको मैं यहाँ से डिलीट करता हूँ और इसको पेस्ट करता हूँ यहाँ पे। तो इस टाइप से क्या करेंगे, हम सभी फ्रेम को यहाँ से कट करेंगे और यहाँ पे इसको हटाते हैं और पेस्ट करते हैं। कंट्रोल एक्स, इसको यहाँ से हटाएं और पेस्ट, कंट्रोल एक्स, इसको डिलीट, पेस्ट। मतलब हर पाँच फ्रेम के बाद हमको यहाँ जो है माउथ का जो भी यहाँ पे इम्प्रेशन है पेस्ट करना है।
तो इस टाइप से हमने क्या किया, इसको पूरे जो है हमने यहाँ पे फ्रेम बाय फ्रेम पे हम माउथ के जो इम्प्रेशन है सभी को रख दिए और यहाँ से हम इसको क्रिएट करते हैं। देखिए हम अगर ऑन करते हैं यहाँ से तो कुछ इस टाइप से चल रहा है। अब हम क्या करेंगे, इसको हम वापस जाते हैं, यहाँ पे आ गए और इसको हमको क्या करना पड़ेगा कि मूवी क्लिप में रहने देते हैं। अगर मैं अभी आपको कंट्रोल इंटर प्रेस करता हूँ, देखिए इसका माउथ जो है ये चलना शुरू हो गया है, लेकिन हमको जो है हर फ्रेम पे नहीं चलाना है। तो हम इसको क्या करेंगे, यहाँ से हम क्या करते हैं, लूप को ऑन करते हैं, Graphic पे क्लिक करते हैं और यहाँ से हम जो है लूप को बंद कर देते हैं। अगर अभी कंट्रोल इंटर करेंगे तो बंद हो गया है, लेकिन जो ही हम लूप को ऑन करेंगे तो ये जो है चलना शुरू कर देगा। हम बाद में इसको आपको चला के दिखाएंगे, या तो मैं अभी आपको देखिए यहाँ पे हम अगर एक मिनट पूरे को हम यहाँ से क्या करते हैं, पचपन फ्रेम पे हम इसको अगर एफ सिक्स प्रेस कर देते हैं तो देखिए ये जो है पूरा चलना शुरू कर देता है। देखिए, लेकिन हम इसको लूप में चलाते हैं। लूप में चलाने का मतलब होता है कि यहाँ से हम इसको जो है लूप को ऑफ कर देते हैं, तो अभी देखिए ये नहीं चलेगा, देखिए रुक गया है। तो जहाँ से हमको चलाना होता है वहाँ से हम इसको लूप को ऑन करते हैं और जहाँ से नहीं चलाना है वहाँ पे, और यहाँ से देखिए फर्स्ट फ्रेम रखा है, इसको आप जो है ये जो नॉर्मल रखा हुआ माउस यहाँ से फ्रेम को चेंज भी कर सकते हैं। मान लीजिए हम चाहते हैं कि जो सेकंड फ्रेम है वो हमेशा रहे, ये फाइव पे रहे, तो ये हमेशा फाइव पे रहेगा। लेकिन हम चाहते हैं कि वन पे ही रहे तो हम इसको वन पे ही रखते हैं। तो इस टाइप से जो है हमारा माउथ जो है क्रिएट हो जा गया। और इसको हम आगे जब वीडियो दिखाएंगे तो हम उसको आपको एनिमेट करके दिखाएंगे, उसको जो माउथ के वॉइस ओवर जो होता है उसको हम आगे करके दिखाऊंगा कैसे हम करते हैं। अभी सिर्फ हम इसकी जो सेटिंग होता है माउथ का उसको आप आज मैं करके आपको दिखाया हूँ। तो दोस्तों आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा। अगर दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करें और दोस्तों के साथ शेयर भी करें। अगर आपने मेरे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, जिससे मैं कोई भी आगे वीडियो लेके आऊँ तो उसका अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू।